Hello student, welcome to Swati's classes. आज हम देखेंगे सिक्स स्टैंडर्ड का science lesson number one, natural resources, air, water and land. तो देखिए स्टूडेंट, इस पूरे लेसन में हम नेचुरल रिसोर्सेज के बारे में जानने वाले हैं। तो नेचुरल रिसोर्सेज क्या होते हैं? तो ऐसे रिसोर्सेज या फिर ऐसे सोर्स जो हमें नेचुरली मिलते हैं नेचर में, तो उन्हें कहा जाता है नेचुरल रिसोर्सेज। जैसे कि एयर है, वाटर है, लैंड है, तो ये हमें कहाँ पे अवेलेबल है? नेचर में, इसीलिए इन्हें कहा जाता है नेचुरल रिसोर्सेज। तो देखिए यहाँ पे आपको एक पिक्चर दिया है, स्पीयर ऑफ द अर्थ, और यहाँ पे हमें कहा गया है कि observe the picture alongside and answer the question. तो फर्स्ट क्वेश्चन आपको दिया है, where do we see the birds. तो आपको बर्ड्स कहाँ पे दिख रहे हैं? तो यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो बर्ड्स हमें दिख रहे हैं यहाँ पे फ्लाई करते हुए हैं। सेकेंड है where is the cow grazing, कि काउ कहाँ पे ग्रेज कर रही है? तो लैंड के ऊपर है। थर्ड है locate the trees and the road, तो रोड कहाँ पे दिख रहा है हमें? यहाँ पे, एंड ट्रीज हमें यहाँ पे दिख रहे हैं जो कि लैंड के ऊपर है। फोर्थ क्वेश्चन है where does the river come from, तो रिवर कहाँ से आ रही है? तो यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो यहाँ से जो है रिवर आ रही है हिल्स के ऊपर से। And how does it flow, तो नदी कैसे बहती है कि जो अप साइड एरिया होता है, जो अप साइड लैंड होती है जैसे कि हिल्स होती है, वहाँ से नीचे की तरफ क्या होती है, रिवर बहते हुए ज़मीन के ऊपर आती है। फिफ्थ वन है where is the aeroplane, aeroplane आपको कहाँ पे दिख रहा है? तो यहाँ पे स्काई में हमें एरोप्लेन दिख रहा है। Where are the fish seen, fish हमें कहाँ पे दिख रही है? तो यहाँ पे वाटर में, पानी के अंदर दिख रही है। सेवेंथ है on what is the sail boat floating, तो सेल बोट जो है ये हमें कहाँ पे दिख रही है? पानी के ऊपर तैरती हुई दिख रही है। तो ये सारी चीज़ें हमें क्यों दी है? तो इनके जो आंसर है ये हमें यहाँ पे देखना है कि कौन से स्पीयर में आता है, कि स्पीयर्स ऑफ द अर्थ को यहाँ पे कौन से उनके नाम है, ये हमें जानना है। तो देखिए यहाँ पे आपको दिया है कि लिथोस्फीयर, तो लिथोस्फीयर क्या होता है? लिथोस्फीयर मीन्स ज़मीन, जो लैंड होती है जिसमें सॉइल है, जिसमें रॉक्स है, स्टोन है, तो वो होता है ज़मीन का पार्ट, मीन्स ये आएगा हमारा लिथोस्फीयर। कि जो काउ यहाँ पे ग्रेज कर रही है कहाँ पर है, फिर ज़मीन के ऊपर है, तो क्या आएगा? लिथोस्फीयर आएगा। देन नेक्स्ट है हाइड्रोस्फीयर। हाइड्रोस्फीयर मीन्स क्या? पानी। जो भी वाटर बॉडीज है वो क्या है? हाइड्रोस्फीयर है। ज़मीन के ऊपर, अर्थ के ऊपर हमें जो भी पानी दिखता है, जो भी वाटर बॉडीज है, वो होता है हाइड्रोस्फीयर। हाइड्रो का मीनिंग क्या होता है? पानी। तो हाइड्रोस्फीयर में क्या आएगा? पूरा वाटर बॉडी जो है वो आती है हाइड्रोस्फीयर में। तो यहाँ पे कौन सा दिया है हमें? रिवर है। तो रिवर किस में आएगा? हाइड्रोस्फीयर। नेक्स्ट हमें दिया है एटमॉस्फेयर। तो एटमॉस्फेयर क्या होता है? अर्थ के ऊपर जो भी एयर होती है, जैसे कि हम अगर कहेंगे कि बर्ड्स फ्लाई कर रहे हैं आसमान में, तो वो किस में फ्लाई कर रही है यहाँ पे, वहाँ पे क्या चीज़ अवेलेबल है? तो एयर अवेलेबल है। तो एयर जो होती है उस पार्ट को कहा जाता है एटमॉस्फेयर, कि हमारे आजू बाजू में भी एयर होती है, ज़मीन के ऊपर जैसे हम जाते हैं, हिल के ऊपर हमें एयर फील होती है, एरोप्लेन है जो स्काई से जा रहा है तो वहाँ पर भी एयर है। तो जो एयर का पार्ट है उसे कहा जाता है एटमॉस्फेयर। जो पानी का पार्ट है जैसे कि वाटर बॉडीज है, रिवर है, लेक है, सी है, तो हाइड्रोस्फीयर है। एंड जहाँ पे ज़मीन है, लैंड है, सॉइल है, वो होता है लिथोस्फीयर। तो ये जो स्पीयर्स ऑफ द अर्थ है उनके नाम आपको याद रखने हैं। नेक्स्ट हम देखेंगे नेचुरल रिसोर्सेज। तो नेचुरल रिसोर्सेज क्या होती है, तो यहाँ पे देखिए आपको बॉक्स में दिया है, air, water and land are the factors important for sustaining the living world on the earth and for fulfilling their basic needs. They are called natural resources. ऐसे जो फैक्टर्स है जैसे कि एयर है, वाटर है, लैंड है, ये हमारे लिए ज़रूरी है। अगर हमें जीना है तो हमें ज़मीन चाहिए जहाँ पे हम रह सकते हैं, पानी चाहिए जो हम पी सकते हैं, और एयर मीन्स ऑक्सीजन जो होता है एयर में वो हमें ज़िंदा रहने के लिए ज़रूरी है। तो हमारे जीने के लिए जो बेसिक नीड्स को कंप्लीट करने वाली चीज़ें होती है एयर, वाटर एंड लैंड, उनको क्या कहा गया है, नेचुरल रिसोर्सेज, क्योंकि ये हमें नेच-, नेचुरली मिलते हैं नेचर में। इसके लिए you can see the, uh, you can see that some things in the picture are in water, some on land and some in the sky, that is in the air. तो जैसे कि हमने पिक्चर में देखा था कि ट्रीज जो है कहाँ पर है, लैंड के ऊपर है। उसके बाद हमने फिश कहाँ पे देखी, पानी के अंदर देखी। एरोप्लेन हमने कहाँ पे देखा, स्काई में मीन्स एयर में देखा। Thus all things on the earth are associated with air, water and land. Air, water and land are called the earth's atmosphere, hydrosphere and lithosphere respectively. कि एयर का जो पार्ट आएगा उसे क्या कहा जाता है यहाँ पे, वो हमने देखा कि एटमॉस्फेयर। वाटर का जो पार्ट है उसे कहा जाता है हाइड्रोस्फीयर और लैंड का जो पार्ट है उसे कहा जाता है lithosphere. Moreover different living things occupy this three sphere of the earth. तो सारे जो लिविंग थिंग्स है एक ही जगह पे रहते हैं क्या? नहीं, जैसे इंसान है, काउज है, ऐसे जो एनिमल है वो लैंड के ऊपर रहते हैं। फिश होते हैं, जो भी एक्वेटिक एनिमल्स पानी में रहने वाली वो पानी में रहते हैं। जो बर्ड्स है वो कहाँ पे फ्लाई करते हैं, आसमान में। These living things and the parts of the lithosphere, hydrosphere and atmosphere which they occupy there together called the biosphere. तो ये जो तीनों स्पीयर है या फिर सारे जो लिविंग थिंग्स इन तीनों पार्ट में रहते हैं उन्हें कलेक्टिवली या फिर टुगेदरली क्या कहा जाता है, biosphere. These spheres have form on the earth naturally. तो जो ये स्पीयर है ये, ये हमने नहीं बनाई, ये नेचुरली अर्थ के ऊपर बने हुए हैं। We have learn all this in the previous standard. तो फिफ्थ स्टैंडर्ड में भी हमने ये स्पीयर जो है वो ऑलरेडी स्टडी किए हैं। जैसे कि फिफ्थ स्टैंडर्ड का लेसन नंबर थ्री अगर आप देखोगे पेज नंबर फोर्टीन, अ, जहाँ पे स्पीयर के पा-, आपको दिए हुए हैं, या फिर जो लेसन नंबर थ्री है उसे भी आप एक बार ज़रूर देखिए, जिससे जो बेसिक चीज़ें आपको वहाँ पे दी है कि, अ, किस तरीके से स्पीयर्स वगैरह जो दिए हुए हैं तो वो इजीली आपको समझ में आ जाएगा। तो इसीलिए स्टूडेंट क्या करना होता है, जो हर स्टैंडर्ड में आप लोग लर्न करते हो तो उसे ध्यान से देखना ज़रूरी है, क्योंकि हर एक स्टैंडर्ड का एक लिंक होता है। जो फिफ्थ स्टैंडर्ड में आपको दिया है वही थोड़ा सा उससे ज़्यादा डीप में आपको सिक्स स्टैंडर्ड में है, सिक्स स्टैंडर्ड में जो है उसका लिंक आपको सेवन्थ में मिलेगा। मीन्स सिक्स का जो स्टडी है वही आगे जाके सेवन्थ में भी आपको आता है।
तो फिफ्थ स्टैंडर्ड का बुक अगर आपके पास है तो उसे भी आप ज़रूर देख लीजिए एक बार। नेक्स्ट हमें दिया है यहाँ पे the atmosphere is the layer of air that surrounds the earth. Atmosphere क्या है? हमारे अर्थ के सराउंड में जो भी एयर हमें दिख, दिखती है, मीन्स फील होती है, वो क्या है? एटमॉस्फेयर है। The surface of the earth comprises water and land, that is the hydrosphere and lithosphere. जैसे हमने पहले देखा वाटर का पार्ट क्या आएगा, हाइड्रोस्फीयर, एंड ज़मीन जो होती है वो lithosphere. Of this the hydrosphere occupies a much larger part than the lithosphere. तो यहाँ पे हाइड्रोस्फीयर मीन्स वाटर का जो पार्ट है वो सबसे ज़्यादा है, ज़मीन से ज़्यादा किसका पार्ट है, हाइड्रोस्फीयर का है। तो यहाँ पे साइड में जो हमें, अ, दिया हुआ है, फिगर दिया हुआ है proportion of land and water, उसको हम यहाँ पे देखेंगे कि ये पूरी जो हमारी अर्थ है इसके ऊपर पानी जो है वो है 71% और लैंड जो है वो कितनी है, 29%। तो यहाँ पे कंपैरिजन आपको समझ में आएगा कि ज़मीन कितनी है और वाटर, पानी जो है हाइड्रोस्फीयर है उसने सबसे ज़्यादा जो पार्ट है ऑक्यूपाई किया है अर्थ का। We also look upon these natural components in solid, liquid and gases form as resources. तो ये जो वाटर है, ज़मीन है, एयर, इनको हम इन थ्री स्टेट्स में देखते हैं। जैसे कि ज़मीन है तो सॉलिड है, पानी है तो लिक्विड है और एयर है तो गैस है। इन थ्री स्टेट्स में हम देखते हैं। In other words we use them to fulfil our requirement. और इन तीनों चीज़ों को हम हमारी रिक्वायरमेंट्स को, हमारी ज़रूरतों को कंप्लीट करने के लिए यूज़ करते हैं। Let us now study all these three components in detail. तो ये तीन जो कंपोनेंट्स हैं उनको ही हमें इस लेसन में डिटेल में क्या करना है, देखना है। कैन यू रिकॉल में दिया है आपको what are the five layers of the atmosphere, कि एटमॉस्फेयर के फाइव लेयर्स कौन से होते हैं। तो देखिए स्टूडेंट, आपको यहाँ पे दिए है फाइव लेयर्स ऑफ एटमॉस्फेयर। तो कौन से लेयर होते हैं एटमॉस्फेयर के, तो हमें यहाँ पे दिया है, देखिए ट्रोपोस्फियर है, उसके बाद दिया है stratosphere, mesosphere, ionosphere and exosphere. तो ये भी आपको फिफ्थ स्टैंडर्ड में ऑलरेडी दिया हुआ है। तो ये फाइव लेयर्स के नाम आपको पता होने चाहिए कि ये है हमारी अर्थ। तो अर्थ के ऊपर अगर हम जाते हैं ऊपर के साइड में, जैसे जैसे ऊपर जाएंगे तो हमें पहले, सबसे पहले कौन सा यहाँ पे लेयर मिलेगा, ट्रोपोस्फियर का मिलेगा, उसके बाद मिलेगा स्ट्रेटोस्फियर सेकंड पोजीशन पर, उसके बाद third mesosphere, fourth ionosphere and five आएगा एक्सोस्फीयर। तो यहाँ पे देखिए आपको दिया है ओजोन लेयर। तो ये ओजोन लेयर का जो है टॉपिक आपको बाद में आने वाला है, लेकिन अभी हम इसे देख लेंगे कि ओजोन लेयर क्या करता है। देखिए ये यहाँ पे है ozone layer troposphere and stratosphere के बीच में। तो ओजोन लेयर को जो है प्रोटेक्टिव शेल भी कहा जाता है। तो क्यों ऐसे कहा जाता है, जो सन की अल्ट्रावायलेट रेज होती है इनको क्या किया जाता है, ओजोन लेयर जो है एब्जॉर्ब करता है अपने आप में। यहाँ पे अगर जो अल्ट्रावायलेट रेज है उनको भी आपको नाम जो है उसका याद रखना है। क्या है? अल्ट्रा वायलेट रेज। ये जो आती है हमारे अर्थ के सरफेस के ऊपर आने से पहले जो है ये हमारा ओजोन लेयर जो होता है ये क्या करता है, एब्जॉर्ब कर लेता है, जिसके कारण जो है ये रेज हमारे ज़मीन के ऊपर नहीं आ पाती है। तो इनके इफ़ेक्ट्स क्या होते हैं कि अगर ये अल्ट्रा वायलेट रेज हमारे बॉडी के ऊपर आते हैं तो उनसे हमें कैंसर भी हो सकता है या फिर हमारे लिए काफ़ी हार्मफुल होता है। तो ये जो हार्मफुल रेज है इनको एब्जॉर्ब करने का काम करता है ओजोन लेयर, जो कि हमारे लिए काफ़ी प्रोटेक्टिव है। तो इसीलिए ओजोन लेयर को क्या कहा जाता है, प्रोटेक्टिव शेल कहा जाता है, क्योंकि ये सन से आने वाले अल्ट्रावायलेट रेज को अपने आप में क्या करता है, एब्जॉर्ब करता है। दूसरी बात जो फाइव लेयर्स है, तो इसमें आपको क्या देखना है, देखिए जो एरोप्लेन फ्लाई करते हैं, पैराशूट जो होते हैं, ये कहाँ पे कौन से स्पीयर में हमें दिख रहे हैं, ट्रोपोस्फियर में। उसके बाद जो है यहाँ पे आयनोस्फीयर है, वहाँ पे जो रॉकेट्स होते हैं या फिर उसके बाद जो सैटेलाइट्स होते हैं ये इनके भी बाहर की तरफ होंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे टॉपिक जो दिया है यहाँ पे कि जो एयर होता है, एयर क्या होता है, एक तरीके का मिक्सचर होता है कई सारे गैसेस का। तो जैसे हम अर्थ सरफेस के ऊपर जाएंगे तो एयर का जो यहाँ पे प्रमाण होता है या फिर जो प्रपोर्शन होता है वो क्या हो, होता है, कम कम होता जाएगा। कि ट्रोपोस्फियर में आपको जो है एयर का प्रपोर्शन काफ़ी अच्छे से दिखेगा, उसके बाद स्ट्रेटोस्फियर में भी दिखेगा, लेकिन जैसे जैसे अगर हम ऊपर जाएंगे तो यहाँ पे हमें एयर जो है कम मिलेगी, उसके जो मिक्सचर जो होता है गैसेस का वो भी हमें यहाँ पे कम मिलेंगे। तो ये जो डायग्राम है आपको यहाँ पे अच्छे से समझना होगा, जो फाइव लेयर्स है और जो ओजोन लेयर दिया है तो उसका काम क्या है कि वो हमें प्रोटेक्ट करता है अल्ट्रा वायलेट रेज से, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। तो चलिए स्टूडेंट, हमने ये देख लिया कि एटमॉस्फेयर के फाइव लेयर्स कौन से होते हैं, कि जैसे कि स्ट्रेटोस्फियर है, उसके बाद मीजोस्फियर, आयनोस्फीयर है, तो ये ट्रोपोस्फियर है। तो ये क्या है, हमारे फाइव स्फीयर एटमॉस्फेयर के क्या है, लेयर्स होते हैं। तो एयर के बारे में हम देखेंगे। The air in the atmosphere around the earth contains nitrogen, oxygen, carbon dioxide, six inert gases, nitrogen dioxide, sulphur dioxide, water vapour and dust particles. The troposphere contain about 80% of the total mass of gases in the air, while this proportion is about 19% in the stratosphere. तो स्टूडेंट, एयर क्या होती है, हवा क्या होती है, तो एक तरीके का मिक्सचर होता है कई सारे गैसेस का, उसमें वाटर वेपर भी होते हैं, डस्ट पार्टिकल्स होते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड, ऑक्सीजन, कई सारे जो गैसेस होता है उनका मिक्सचर मीन्स होता है एयर। तो यहाँ पे जो ट्रोपोस्फियर है, जो अर्थ के ऊपर का जो स्फीयर लेयर जो है ट्रोपोस्फियर का, वहाँ पे सबसे ज़्यादा हमें जो गैसेस होते हैं ये दिखते हैं, मीन्स एयर दिखता है 80%। उसके बाद का जो लेयर है स्ट्रेटोस्फियर का, वहाँ पे हमें 90% दिखेगा, और उसके बाद जो मीजोस्फियर एंड आयनोस्फीयर आते हैं तो वहाँ पे काफ़ी कम आएगा। उसके बाद जो है proportion of the mass of gases goes on decreasing, उसके बाद जो है पूरी तरीके से डिक्रीज हो जाता है। And gases are not found in the exosphere and beyond. Exosphere उसके बाद में जो है वहाँ पे हमें एयर या फिर एयर का कोई भी मिक्सचर वहाँ पे नहीं दिखता है।
You can see that air is a mixture of several gases and is the chief constituent of the earth atmosphere. तो जैसे कि हमने अभी देखा कि एयर क्या है, कई तरीके की जो गैसेस होते हैं उनका मिक्सचर होता है। Beside this gases air also contain water vapour and dust particle. तो सिर्फ गैसेस ही नहीं है, जो वाटर वेपर है, जो वाटर साइकिल में हम लोग देखते हैं कि इवेपोरेशन होता है वाटर का, तो इवेपोरेशन होने के बाद जो वाटर वेपर है वो भी एयर में मिक्स हो जाती है। उसके बाद डस्ट पार्टिकल है, ये भी एयर में मिक्स हो, हो जाता है। The amount of the gases in the air is the greatest near the surface and decreases as we go higher and higher from the surface. तो अर्थ के ऊपर का जो साइड, अ, जो है एरिया है, जो लेयर है, वहाँ पे हमें एयर जो है या फिर जो गैसेस है वो काफ़ी मात्रा में ग्रेटेस्ट दिखाई देता है। लेकिन जैसे जैसे हम ऊपर जाएंगे तो हायर एंड हायर जाएंगे तो वहाँ पे जो है हमें एयर काफ़ी कम दिखाई देती है या फिर कम होती है। जैसे कि आपने सुना होगा जो माउंटेन क्लाइंबर्स होते हैं वो अपने साथ ऑक्सीजन सिलेंडर लेके जाते हैं। तो क्यों लेके जाते हैं? माउंटेन है, ज़मीन से काफ़ी हाइट के ऊपर होता है, हाइट पे होता है, इसके लिए वहाँ पे एयर कम होती है एंड वहाँ पे ऑक्सीजन का जो प्रपोर्शन है वो भी कम होगा, तो ऑब्वियसली उन्हें ऑक्सीजन तो चाहिए, तो इसीलिए वो अपने साथ ऑक्सीजन सिलेंडर लेके जाते हैं। तो वो भी ये रीज़न है कि जैसे जैसे ज़मीन से ऊपर अगर हम जाएंगे तो वहाँ पे एयर एंड जो गैसेस का प्रोपोर्शन होता है वो भी कम हो जाता है। The proportion of the constituent of air and some of their uses are given here. तो साइड में देखिए आपको ये पिक्चर दिख रहा है, proportions of the various gases in the air. तो एयर में जो सारे गैसेस का प्रपोर्शन होता है वो आपको परसेंट में दिया है। तो यहाँ पे जो ब्लू कलर दिया है ये है नाइट्रोजन की 78% है। मीन्स यहाँ पे एयर में सबसे ज़्यादा कौन सा गैस होता है तो नाइट्रोजन होता है। उसके बाद है ऑक्सीजन जो कि 21% है। उसके बाद है आर्गन जो कि 0.9% है। अदर कॉन्स्टिट्यूएंट ऑफ एयर जो होते हैं जैसे कि वाटर वेपर है, डस्ट पार्टिकल या फिर अदर जो भी गैसेस है वो होते हैं 0.07%। एंड नेक्स्ट है कि कार्बन डाइऑक्साइड जो सबसे कम है 0.03%। तो ये प्रपोर्शन हमें दिया है कि एयर में कौन से गैसेस कितने परसेंट में होते हैं। नेक्स्ट हम देखेंगे some uses of gases in air. तो एयर में जो गैसेस है तो उनका फ़ायदा क्या है हमें या फिर कहाँ पे यूज़ किए जाते हैं। तो फर्स्ट हमें दिया है nitrogen. Nitrogen helps living things to build the necessary proteins. It is helpful in the production of ammonia and in airtight packaging of foodstuff. तो नाइट्रोजन हमें प्रोटीन्स जो है उन्हें बिल्ड करने के लिए हेल्प करता है। उसके बाद ये प्रोडक्शन, अमोनिया का प्रोडक्शन करवाता है, इसके लिए यूजफुल होता है। एंड then next है कि फूड स्टफ जो पैकेज किए जाते हैं, तो जैसे कि आप वेपर्स देखते हो तो वेपर्स का जो पैकेट आता है तो उसमें हमें हवा भरी हुई दिखती है। तो वो जो ऐसे फूड स्टफ होते हैं तो उनके बीच में जो पैकेजिंग करने के टाइम जो एयर होती है, जो गैस भरा जाता है वो होता है नाइट्रोजन। नेक्स्ट है ऑक्सीजन, तो ऑक्सीजन के बारे में सबको पता है कि हमें ब्रीदिंग करने के टाइम हम लोग क्या करते हैं, ऑक्सीजन लेते हैं। तो necessary for respiration in living things and for combustion. तो रेस्पिरेशन क्या होता है, जो हम ऑक्सीजन इनहेल करते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड को एक्सहेल करते हैं। तो ऑक्सीजन लेना, कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ना, इसे रेस्पिरेशन कहा जाता है। तो यहाँ पे ऑक्सीजन यूज़ होगा। देन कंबशन, कंबशन क्या होता है कि फायर को जलने के लिए ऑक्सीजन ज़रूरी है। जैसे कि आपको एक एक्सपेरिमेंट पता होगा, अ, कैंडल वाला, कि कैंडल हम जलाते हैं, उसके बाद अगर हम कोई ग्लास उसके ऊपर रख देंगे तो वो बुझ जाता है। क्यों बुझता है? क्योंकि जो, अ, ग्लास होता है उसके बीच में जो भी एयर प्रेजेंट होती है उसमें जो ऑक्सीजन है उसे यूटिलाइज, जब तक यूटिलाइज करते हैं उस टाइम तक कैंडल जलती हुई हमें दिखाई देती है, लेकिन जैसे ही ऑक्सीजन वहाँ पे ख़त्म हो जाएगा तो कैंडल बुझ जाती है। मीन्स कंबशन के लिए, जलने के लिए, फायर जलने के लिए ऑक्सीजन की ज़रूरी होती है। नेक्स्ट है carbon dioxide. Plants use it for producing their food, use in fire extinguishers. तो, अ, जैसे कि देखिए प्लांट्स जो होते हैं फोटोसिंथेसिस प्रोसेस से अपना फूड बनाते ही हम सबको पता है। तो वहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड काफ़ी ज़रूरी है। जैसे कि वाटर है, कार्बन डाइऑक्साइड एंड सनलाइट की ज़रूरत होती है। उसी प्रोसेस से फिर, अ, फिर क्या होता है, प्लांट्स जो है फोटोसिंथेसिस प्रोसेस से जो है अपना फूड बनाते हैं। जैसे कि हमने अभी देखा कि ऑक्सीजन से क्या होता है, फायर जलता है, तो वहाँ पे कहीं पे आग लगी होती है तो ऐसे जगह पे जो है कार्बन डाइऑक्साइड को यूज़ किया जाता है फायर को बुझाने के लिए। नेक्स्ट है argon, use in electric bulbs, जो इलेक्ट्रिक बल्ब्स हमारे घर में होते हैं वहाँ पे यूज़ किया जाता है। Helium use for obtaining low temperature and also for generating lift in airships. Neon है यूज इन डेकोरेटिव लाइट्स जो आते हैं उन्हें बनाने के लिए यूज़ किया जाता है, जैसे कि स्ट्रीट लाइटिंग हम देखते हैं। उसके बाद एक krypton use in fluorescent tubes जो होते हैं वहाँ पे यूज़ किया जाता है। And xenon means use in a flash photography, जो फोटोग्राफी, अ, जो कैमरे यूज़ करते हैं वहाँ पे फ्लैश के लिए जीनॉन यूज़ किया जाता है। तो ये कुछ जो गैसेस थे उनके यूजेस हमें दिए हैं। ऑलवेज रिमेंबर में देखेंगे, the living world on the earth is sustain due to the balance between various gases and other constituent of air. The atmosphere is very important filter. कि जो एटमॉस्फेयर में गैसेस होते हैं उनका जो बैलेंस है वो अच्छे से अगर रहेगा वो हमारे लिए लिविंग वर्ल्ड के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। और ये एक तरीके, एक तरीके से फिल्टर का काम भी करता है। It allows the light and heat of the sun to reach the earth which is necessary for life. तो जो लाइट आती है सन की लाइट हीट, ये हम तक कैसे पहुँचेगी, तो इस एटमॉस्फेयर के कारण होता है, जो कि हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। But it prevent the harmful elements from reaching the earth. It is in the atmosphere that fog, clouds, snow and rain are produce. तो यहाँ पे जो एटमॉस्फेयर होता है ये क्या काम करता है, हार्मफुल जो एलिमेंट्स होते हैं उन्हें अर्थ के पास आने से रोकता भी है। तो इसीलिए एटमॉस्फेयर काफ़ी इंपॉर्टेंट है।
नेक्स्ट है observe and discuss what is the similarity in the three pictures below. जो आपको थ्री पिक्चर्स दिख रहे हैं, तो फर्स्ट है यहाँ पे जैसे कि फैक्ट्रीज की चिमनीज होती है उनसे धुआँ निकलता हुआ दिख रहा है। सेकेंड है गाड़ी का धुआँ हमें दिख रहा है। एंड थर्ड वन जो है फॉरेस्ट में जब आग लगती है, फॉरेस्ट फायर जब होता है तो भी हमें काफ़ी मात्रा में यहाँ पे धुआँ दिखता है। तो ये क्या होता है कि एयर पोल्यूशन, कि एयर में ऐसे जो धुआँ है या फिर जो हार्मफुल गैसेस है मिक्स हो जाते हैं जिनके कारण एयर पोल्यूट हो जाती है, उसे एयर पोल्यूशन कहा जाता है। All the above pictures show large scale emission of smoke through different agencies. This smoke directly mixes with the atmosphere, disturbing the balance between the constituent of air. This is called air pollution. तो यहाँ पे क्या होगा कि जो धुआँ है, जो हार्मफुल गैसेस है एयर में मिक्स हो जाने के कारण जो बैलेंस होता है, जो परसेंटेज हमने देखे, जो प्रपोर्शन होना चाहिए वहाँ पे कम ज़्यादा हो जाएगा। जो भी यहाँ पे हार्मफुल गैसेस है उनका प्रपोर्शन अगर बढ़ जाएगा तो पूरी तरीके से जो बैलेंस है यहाँ पे डिस्टर्ब हो जाएगा। तो उसे क्या कहा जाता है, एयर पोल्यूशन कहा जाता है। Harmful gases are given out through combustion of fuel in vehicles and in big industries and also through incomplete combustion of fuels like a wood and coal. As a result air pollution is increasing day by day. तो फैक्ट्रीज की संख्या बढ़ रही है, लोगों का, लोगों की संख्या बढ़ रही है, पॉपुलेशन बढ़ रहा है, तो उनसे यूज़ होने वाले जो व्हीकल्स हैं उनकी भी संख्या बढ़ रही है। तो इससे, इसके कारण क्या हो रहा है कि जो भी हार्मफुल गैसेस है ज़्यादा से ज़्यादा एयर में मिक्स हो रही है और एयर पोल्यूशन जो भी है डे बाय डे इंक्रीज हो रहा है। तो हार्मफुल सब्सटेंसेस कौन से है? Harmful substances release in air through combustion of fuels. Fuel का जो कंबशन होता है जैसे व्हीकल में, फैक्ट्रीज में, तो उनसे जो हार्मफुल गैसेस बनते हैं तो कौन से है? Nitrogen dioxide, carbon dioxide, carbon monoxide, sulphur dioxide and soot. ये सारे जो हार्मफुल सब्सटेंसेस है ये रिलीज होते हैं, एयर में मिक्स होते हैं, जिनके कारण एयर पोल्यूशन जो है काफ़ी बढ़ रहा है। ओजोन लेयर जिसके बारे में हमने ऑलरेडी डिस्कस किया है, ozone layer the protective shell. तो उसे प्रोटेक्टिव शेल क्यों कहा जाता है? क्योंकि ओजोन लेयर जो है ये एब्जॉर्ब करता है अल्ट्रावायलेट रेज को जो कि सन से आते हैं, तो उन्हें ओजोन लेयर क्या करेगा, अल्ट्रावायलेट रेज को एब्जॉर्ब कर लेता है, जिसके कारण वो अर्थ तक नहीं पहुंच पाते हैं। और जो अल्ट्रावायलेट रेज होते हैं उन, वो जो होते हैं उनके कारण हमें कैंसर भी हो सकता है। तो ऐसे जो हार्मफुल रेज है अल्ट्रावायलेट रेज, उन्हें ओजोन लेयर क्या करता है, एब्जॉर्ब कर लेता है और अर्थ तक नहीं आने देता है। इसके कारण ही ओजोन लेयर को प्रोटेक्टिव शेल कहा जाता है। The sixteenth of September is celebrated as ozone protection day all over the world to make everyone aware of the importance of ozone. तो ओजोन प्रोटेक्शन डे कब होता है? तो सिक्सटीन सितंबर को होता है। और एक बात हम यहाँ पे देखेंगे कि ओजोन लेयर जो है वहाँ पे डिग्रेड, डिस्ट्रॉय हो रहा है, मतलब उसका जो लेयर है वो कम हो रहा है। तो क्यों हो रहा है? क्योंकि जो केमिकल गैसेस होते हैं जैसे कि कार्बन टेट्राक्लोराइड हो या फिर जो क्लोरोफ्लोरोकार्बन होता है जो कि एसी एंड रेफ्रिजरेटर से उनसे निकलता है, इसके कारण जो ओजोन लेयर है ये धीरे धीरे करके क्या हो रहा है, डिस्ट्रॉय हो रहा है।
नेक्स्ट हम देखेंगे डू you know में, in metropolitan cities like Mumbai, Pune और Nagpur, boards are displayed at places of heavy traffic to show the proportion of the various constituent of the air at that place. Due to these boards, we can see the amount of harmful elements in the air. तो जैसे कि मेट्रोपॉलिटन जो सिटीज़ है उनमें क्या किया गया है, कई जगह पर ऐसे बोर्ड्स लगाए गए हैं जिनके कारण एयर में कौन से कॉन्स्टिट्यूएंट कितने प्रपोर्शन में है ये हमें पता चलता है। तो इससे हमें जानकारी लग सकती है कि कौन सा जो कॉन्स्टिट्यूएंट है उस जगह पे सबसे ज़्यादा है। तो देखिए स्टूडेंट, लेसन जो है काफ़ी लेंदी है, तो जो भी रिमेनिंग पार्ट है लेसन का उसे हम देखेंगे सेकंड पार्ट में। तो सेकंड पार्ट को भी ज़रूर देखिए, तभी हमें पूरा जो लेसन है अच्छे से समझ में आएगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब अगर नहीं किया होगा तो सब्सक्राइब भी कीजिए और वहाँ पे जो बेल आइकन का बटन है उसे भी ज़रूर प्रेस कीजिए। उससे क्या होगा कि आपको जो आने वाले वीडियोज़ है उसका नोटिफिकेशन समय पे मिल जाएगा।